क्या 2024 में देश को पहला दलित प्रधानमंत्री मिलेगा? ये सवाल इसलिए पूछा जा रहा है क्योंकि विपक्षी दलों के India गठबंधन में congress अध्यक्ष Mallikarjun kharge का नाम प्रधानमंत्री पद के दावेदार के तौर पर सामने आया है। मंगलवार को दिल्ली में India गठबंधन के सभी दलों की बैठक हुई और इस बैठक में सीट शेयरिंग की बात हुई, इस पर चर्चा हुई, लेकिन 2024 में narendra Modi के खिलाफ विपक्ष की ओर से कौन पीएम कैंडिडेट होगा, इस बारे में भी चर्चा की गई और इस दौरान congress अध्यक्ष mallikarjun kharge का नाम सामने आया। पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री और टीएमसी नेता mamta benarji ने congress अध्यक्ष mallikarjun kharge को विपक्षी गठबंधन का चेहरा बनाए जाने का प्रस्ताव रखा। इस प्रस्ताव का आम आदमी पार्टी संयोजक arvind kejriwal समेत 12 विपक्षी पार्टियों ने समर्थन भी किया और चुनाव में दलित चेहरे के साथ जाने के फायदे भी गिना डाले। मीटिंग में 28 पार्टियों के नेता शामिल हुए थे। हालांकि खुद mallikarjun kharge ने ये कहते हुए इनकार कर दिया कि पहले सीट जीत लो तब पीएम उम्मीदवार तय करना।
पहले सभी लोग जीत के आना है, जीत के लिए क्या करना उसके बारे में हम सोचे। कौन प्राइम मिनिस्टर बनना ये बाद में की बात है। एमपीज अगर नहीं है तो प्राइम मिनिस्टर की बात करके क्या फायदा है। तो इसीलिए हम पहले अपनी संख्या बढ़ाने के लिए एक होकर सभी लोग लड़ के हम मेजॉरिटी लाने की कोशिश करेंगे। और बीजेपी आज जो और Modi जी बहुत ये इतना एक दो तीन इलेक्शन होने के बाद उनको तो इतना घमंड आया कि अब देश में मेरे सिवाय कोई नहीं बचेगा या दुनिया में भी मैं एक ही लीडर हूँ, प्रचार करते हैं। तो हम पहले जीतने की कोशिश करेंगे और एक होकर जीतेंगे।
एमपी अगर नहीं है तो प्राइम मिनिस्टर की बात करके क्या फायदा। congress अध्यक्ष mallikarjun kharge की ये बात इस ओर इशारा करती है कि फिलहाल India गठबंधन का लक्ष्य सिर्फ 2024 में जीतने पर है। अगर जीत गए तो प्रधानमंत्री भी कोई ना कोई बन ही जाएगा। वैसे खड़गे के नाम के प्रस्ताव के बाद सियासी हलकों में ये हलचल तेज हो गई कि क्या आने वाले 2024 के लोकसभा चुनाव में देश को पहला दलित प्रधानमंत्री मिल सकता है। अभी तक भारत में एक भी व्यक्ति दलित प्रधानमंत्री नहीं हुआ है। ऐसे में ये हलचल हो गई है कि क्या 2024 के लोकसभा चुनाव में देश को पहला दलित प्रधानमंत्री खड़गे के रूप में मिलेगा। congress अध्यक्ष mallikarjun kharge दलित बैकग्राउंड से आते हैं और बतौर congress अध्यक्ष उन्होंने हिमाचल और कर्नाटक में congress की सरकार बनाकर खुद को साबित किया था। हालांकि बीते दिनों हुए 5 राज्यों के विधानसभा चुनाव में congress फेल हो गई, सिर्फ तेलंगाना में सरकार बना सकी, लेकिन उसके बाद भी उनका कद जो है राजनीति में बढ़ा हुआ है, उनको एक बड़ा नेता स्वीकार कर लिया गया है। पीएम Modi को हराने के लिए सारा विपक्ष एकजुट हो रहा है, लेकिन खड़गे का नाम पीएम कैंडिडेट के तौर पर उछलने के बाद से ही India गठबंधन के भीतर कुछ दरार पड़ती नजर आ रही है। मीडिया रिपोर्ट्स की मानें तो उनके मुताबिक बैठक में शामिल नीतीश कुमार और लालू प्रसाद यादव ने इस प्रस्ताव पर नाखुशी जाहिर की है, क्योंकि नीतीश कुमार खुद ही पीएम की रेस में हैं, वो अपने आप को पीएम मटीरियल मानते हैं। नीतीश कुमार ने ही विपक्ष को एकजुट करने की पहल की थी और इस दौरान वो कई विपक्षी नेताओं से मिले थे।
बाद में India गठबंधन के रूप में विपक्ष का महाजुटान हुआ। ऐसे में नीतीश और लालू की जोड़ी जरूर सियासी गुणा भाग में लगी हुई है, क्योंकि जेडीयू और आरजेडी यही चाहते हैं कि नीतीश कुमार दिल्ली आए और पटना की गद्दी तेजस्वी यादव संभालें। खबरों के मुताबिक कहा जा रहा है कि ममता के प्रस्ताव से खफा होकर नीतीश और लालू ने बैठक पहले ही छोड़ दी और जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले ही वो होटल से निकल गए। यानी विपक्ष की राहें आसान नहीं हैं। एक तरफ उनके सामने प्रधानमंत्री narendra Modi, बीजेपी जैसी मजबूत पार्टी है और दूसरी तरफ उनके सामने अपनी आंतरिक कलह है। यानी विपक्ष एकजुट दिखने की कोशिश तो करता है, लेकिन कहीं ना कहीं उनके अंदर की खींचतान बाहर आ जाती है। विपक्ष को अगर सबसे ज़्यादा नुकसान किसी चीज़ से हो सकता है तो वो है उनके अंदर की कलह से, क्योंकि लोकसभा चुनाव के मद्देनज़र जो विपक्षी पार्टियां एकजुट नजर आ रही हैं वो अपने अपने सूबों में एक दूसरे की विरोधी पार्टियां भी हैं और उनकी राजनीति भी एक दूसरे के विरोध पर ही टिकी है। यानी जब वो अपने सूबे में होते हैं तो एक दूसरे पर पलटवार करते हैं, हमला करते हैं, राजनीति करते हैं। इसलिए कहीं ना कहीं ये कलह सामने आती रहेगी, क्योंकि अपनी सूबे में राजनीति आप खराब नहीं करना चाहेंगे। लेकिन mallikarjun kharge के नाम का सामने आने के बाद जो है इसका विरोध करना सीधे सीधे आसान नहीं होगा। एक तो खड़गे सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी के मुखिया हैं और दूसरा वो दलित बैकग्राउंड से आते हैं। खड़गे का विरोध करने का मतलब यही होगा कि आप एक दलित को पीएम कैंडिडेट का दावेदार बनते हुए नहीं देख सकते, वो आप पीएम बन जाए ये आप नहीं देखना चाहते, इसलिए इसे दलित विरोधी हरकत माना जाएगा और उसकी आलोचना होगी। इसलिए सभी पार्टियां सीधे-सीधे इसका विरोध करने से बचेंगी। खड़गे से पहले mamta benarji और arvind kejriwal की पार्टी के लोग भी उन्हें पीएम मटेरियल बताते रहे हैं कि उनको अब दिल्ली जाना चाहिए, प्रधानमंत्री की दौड़ में वो उनको पेश करते हैं। लेकिन इन दोनों की ओर से खड़गे के नाम का प्रस्ताव रखना और उस पर सहमति देना इस बात की ओर इशारा करता है कि पीएम की दौड़ में केजरीवाल और ममता फिलहाल खुद को नहीं रखना चाहते। पहले कयास लगाए जा रहे थे कि केजरीवाल और mamta benarji ही इस पूरी खिचड़ी को खराब कर सकते हैं, लेकिन अब इन्होंने ये साफ कर दिया कि ये पीएम की रेस में नहीं है। हालांकि खड़गे के नाम पर फिलहाल कोई सहमति नहीं बनी है। सीट शेयरिंग के संयोजक के तौर पर भी खड़गे के नाम का प्रस्ताव किया गया, लेकिन उस पर भी फिलहाल कोई सहमति नहीं बनी है। लेकिन आने वाले दिनों में अगर विपक्ष मजबूती से चुनाव लड़ता है, हर सीट पर सिर्फ एक ज्वाइंट कैंडिडेट उतारकर बीजेपी को सीधी टक्कर देता है, तो लोकसभा में सियासी गणित भी बदल सकता है।
हम मिलके पहले जिस जिस स्टेट में हमारे लोग हैं, पहले वो लोग वहाँ पर एक दूसरे से समझौता करेंगे। अगर कहीं दिक्कत है या कहीं अभी नहीं बन सकता, उसके लिए फिर यहाँ पर हमारे, अ, जो India गठबंधन के नेता लोग हैं उसको वो डिसाइड करेंगे।
अगर 2024 में ऐसा हुआ तो विपक्षी पार्टियां किसी ऐसे चेहरे पर ही सहमत होंगी जिसे लेकर कोई विवाद ना खड़ा हो। ये बिल्कुल साफ है कि rahul gandhi के नाम पर विपक्ष एकजुट नहीं होगा, इसलिए mallikarjun kharge इस मामले में एक परफेक्ट ऑप्शन हो सकते हैं। कर्नाटक के रहने वाले खड़गे बुद्धिस्ट हैं और अंबेडकरवादी गांधीवादी विचारधारा के हैं, यानी वो, अ, उसको जॉइंट एक आइडियोलॉजी के तौर पर रखते हैं। वो संसद में खड़े होकर विदेशी यूरेशियंस के मसले पर खुलकर बोल चुके हैं।
आप बाहर से आए हैं, ये आर्यन जितने भी हैं वो बाहर से आए, हम तो मूल भारतीय हैं, इस देश में रहने वाले लोग हैं, हम भागने वाले नहीं हैं, इस देश को बचाने वाले लोग हैं, इस देश को रक्षण करने वाले लोग।
खड़गे इस देश के सबसे बड़े दलित नेताओं में से एक हैं। उन्होंने अपने गांव में एक शानदार बुद्ध विहार भी बनाया है। उनका संगठनात्मक और प्रशासनिक अनुभव काफी लंबा चौड़ा है। लंबे समय से वो राजनीति में हैं। वो लगातार 10 बार चुनाव जीत चुके हैं। उन्हें गांधी परिवार का करीबी माना जाता है और वो दक्षिण भारत में congress के सबसे बड़े नेताओं में से एक हैं। साथ ही उन्हें 8 भाषाओं की जानकारी है और वो फराटेदार हिंदी भी बोलते हैं, यानी हिंदी बोलने में भी उनको दक्षिण भारत से होने से कोई दिक्कत नहीं है और वो उत्तर भारत की हिंदी ऑडियंस को भी टारगेट कर लेते हैं। लगातार 9 बार विधायक बनने वाले 80 साल के mallikarjun kharge 50 साल से अधिक समय से राजनीति में सक्रिय हैं। congress में शामिल होने से पहले खड़गे डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर से प्रेरित होकर रिपब्लिकन पार्टी ऑफ India यानी आरपीआई में शामिल हुए थे, लेकिन बाद में उन्नीस सौ उनहत्तर में वो भारतीय राष्ट्रीय congress में शामिल हो गए और गुलबर्गा सिटी congress कमेटी के अध्यक्ष बने। पिछले साल उन्हें congress का अध्यक्ष बनाया गया था, लेकिन दिक्कत सिर्फ विपक्ष की आंतरिक कलह नहीं है, बल्कि ये भी है कि पीएम Modi की तुलना में खड़गे का अपना कोई राष्ट्रव्यापी जनाधार नहीं है, यानी उनकी उस तरह की अपील नहीं है जनता से। कर्नाटक को छोड़ दें तो खड़गे को लेकर देश भर में Modi जैसी दीवानगी नहीं है। ऐसे में यह भी एक चैलेंज होगा कि अगर India गठबंधन चुनाव से पहले ही उन्हें अपना पीएम कैंडिडेट घोषित कर देता है तो क्या देश की जनता Modi के मुकाबले खड़गे को वोट देगी? और अगर विपक्ष बिना पीएम उम्मीदवार के चुनाव में चला गया तो जनता बिना पीएम का फेस जाने विपक्ष को क्यों वोट करेगी, जब उनके सामने narendra Modi जैसा एक मजबूत छवि जिसकी गढ़ी गई है, ऐसा एक कैंडिडेट होगा जो 2 बार से लगातार प्रधानमंत्री बना है, तो बिना चेहरे के वो किसको वोट देंगे? ये भी अपने आप में बड़ा सवाल हो जाता है। यानी कुल मिलाकर विपक्ष के लिए 2024 की राह आसान नहीं है। एक तो आंतरिक कलह है, जैसे हमने मध्य प्रदेश के चुनाव में अखिलेश यादव को देखा कि सीट शेयरिंग को लेके भले ही उनको आधा फीसदी ही वोट मध्य प्रदेश में मिला, लेकिन उन्होंने congress पर तीखा हमला किया। एक तो सीट शेयरिंग का मामला फंस सकता है, दूसरा आंतरिक कलह इसमें परेशान कर सकती है, और तीसरा क्या वो mallikarjun kharge के नाम पर सहमत होते हैं। रास्ता मुश्किल है, लेकिन अगर बिना आपस में लड़े सोच समझकर चुनाव लड़ा गया तो हो सकता है कि 2024 में बड़ा बदलाव भी हो जाए। राजनीति संभावनाओं का ही खेल है, इसलिए संभावनाओं से कभी इनकार नहीं किया जाता।
इस मामले पर आपकी क्या राय है? आपको क्या लगता है कि India गठबंधन mallikarjun kharge को अपना जॉइंट कैंडिडेट बना सकता है या फिर नीतीश कुमार जैसे लोग अपना नाम उछाल सकते हैं? इस बारे में आप अपनी राय कमेंट करके ज़रूर लिखें, हम आपकी राय पढ़ते हैं। आपसे अपील है कि वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरा नाम Sumit chauhan है और इस वीडियो स्टोरी में मेरी मदद कर रहे हैं मेरे सहयोगी मोहित और अजरा। अगले किसी वीडियो में मुलाकात होगी दोस्तों, तब तक आप देखते रहिए द न्यूज़ बीक। साथियों, अगर आपको द न्यूज़ बीक का काम पसंद है और आप चाहते हैं कि हम यूं ही अम्बेडकरवादी पत्रकारिता करते रहें तो हमारी आर्थिक मदद जरूर करें। आप अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे इस क्यूआर कोड को स्कैन करें और News Beak Foundation के खाते में अपनी दान की राशि भेजें। क्यूआर कोड के अलावा आप UPI के जरिए भी मदद कर सकते हैं। आप हमारी UPI ID newsbeak@yesbank पर भी मदद भेज सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं। खाते का नाम है News Beak Foundation, account number है 023588700000640। IFSC कोड है YESB0000235। Bank का नाम Yes Bank है और Branch है Nehru Place दिल्ली। आप डोनेशन के एवज में इनकम टैक्स में भी छूट पा सकते हैं। डोनेशन की रसीद पाने के लिए ट्रांजैक्शन का स्क्रीनशॉट हमें भेजें। टाइप करें डोनेशन स्पेस आपका नाम और हमें 8595794224 पर व्हाट्सएप करें।